Hello friends, welcome back to my channel. जैसे कि आप थंबनेल से ही पहचान चुके होंगे कि मैं आपको CTET के सेकंड पेपर की प्रिपरेशन करा रही हूँ। आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। अगर मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक डन कीजिए। चलिए अब हम चैप्टर को देख लेते हैं, हमारा कौन सा चैप्टर है। चलिए चलिए अब हम देखने वाले हैं class 7th का चैप्टर नंबर 9। चैप्टर का नाम है गति एवं समय। कक्षा छः में कक्षा छः में आपने विभिन्न प्रकार की गतियों के बारे में पढ़ा था। आपने यह पढ़ा था कि किसी वस्तु की गति किसी सरल रेखा के अनुदिश वर्तुल, वृत्ताकार अथवा आवर्ती हो सकती है। क्या आपने तीन प्रकार की गतियां याद हैं आपको? तो सबसे पहली कौन सी गति है देखते हैं। सबसे पहली गति है मंद अथवा तीव्र गति। हम जानते हैं कि कुछ वाहन अन्य वाहनों की तुलना में अधिक तीव्र गति करते हैं। यहाँ तक कि एक ही वाहन विभिन्न समयों पर तीव्र अथवा मंद गति करता है। सरल रेखीय पथ के अनुदिश गति करने वाली दस वस्तुओं की सूची बनाइए। आपको सूची बनानी है। इन वस्तुओं की गति को तो को दो वर्गों मंद अथवा तीव्र में बांटिए। आपने यह कैसे निश्चित किया कि कौन सी वस्तु मंद गति से चलती है और कौन सी तीव्र गति से? यदि किसी सड़क पर कई वाहन एक ही दिशा में गति कर रहे हैं तो हम यह सरलता से बता सकते हैं कि उनमें से कौन सा वाहन अन्य की तुलना में तीव्र गति कर रहा है। चलिए अब हम देखते हैं आगे। चाल क्या होती है, ये हमारा दूसरा टॉपिक है चाल। आप कदाचित चाल शब्द से परिचित हैं। ऊपर दिए गए उदाहरणों से में अधिक चाल से यह संकेत मिलता है कि किसी दी गई दूरी को कम समय में तय किया गया है अथवा किसी दिए गए समय में अधिक दूरी तय की गई है। वो होती है उसकी चाल। दो या अधिक वस्तुओं में कोई तीव्रतम गति कर रहे कर रहा है। इसे ज्ञात करने की सबसे सुविधाजनक विधि यह है कि हम इनके द्वारा किसी एकांक समय में तय की गई दूरी ज्ञात करें। इस प्रकार यदि हम दो बसों द्वारा एक घंटे में तय की गई दूरी जानते हैं तब हम यह बता सकते हैं कि उनमें से कौन अपेक्षाकृत मंद है। किसी वस्तु द्वारा एकांक समय में तय की गई दूरी को हम उस वस्तु की चाल बोलते हैं। एकांक समय में, एक समय में तय की गई दूरी को चाल बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं। हम तय की गई कुल दूरी को दूरी को लिए गए कुल समय से विभाजित करके चाल प्राप्त कर सकते हैं। चाल बराबर तय की गई पूरी दूरी, जितनी दूरी तय की गई है और कितने समय में, तो हमारी चाल निकल के आ जाती है कि किस स्पीड से चल रही थी।
अपने दैनिक जीवन में हम बिरले की लंबी दूरियों तक अथवा अधिक समय तक वस्तु को एक नियत चाल से गति करते हुए देखते हैं। यदि किसी सरल रेखा के अनुदिश गति करने वाली वस्तु की चाल परिवर्तित होती रहती है तो उस वस्तु की चाल असमान कही जाती है। इसके विपरीत किसी सरल रेखा के अनुदिश वस्तु की नियत चाल से गति एक समान गति कहलाती है। इस, इस स्थिति में औसत चाल वही है जो वास्तविक चाल है। I hope ये समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं। हम सूर्य की माप कैसे, समय की माप कैसे बता सकते हैं? देखिए, यदि आपके पास घड़ी नहीं है तो आप कैस, यह कैसे निश्चित करेंगे कि अब क्या समय हो गया है? क्या कभी आपको यह जानने की उत्सुकता हुई है कि हमारे बुजुर्ग किस प्रकार केवल छाया देखकर दिन के समय का अनुमान लगा लेते थे? हम एक माह के कालांतराल को कैसे मापते हैं? हम एक माह के कालांतराल को कैसे मापते हैं? देखते हैं इसको, एक वर्ष के कालांतराल को। समय की माप से हमारा तात्पर्य कालांतराल की माप से है। बोलचाल में जब हम समय मापने के लिए किसी घड़ी के उपयोग के बारे में चर्चा करते हैं तब हमारा अभिप्राय काल अंतराल का मापन ही होता है। हमारे पूर्वजों ने यह देखा कि प्रकृति में बहुत सी घटनाएं अंतरालों, निश्चित अंतरालों के पश्चात स्वयं दोहराती हैं। उदाहरण के लिए उन्होंने यह पाया कि सूर्य प्रतिदिन प्रातः उदय होता है। एक सूर्योदय से अगले सूर्योदय के बीच के समय को एक दिन कहा गया है। इस प्रकार एक अमावस्या से अगली अमावस्या के बीच के समय की माप माह के रूप में की गई है। एक वर्ष उस समय के लिए नियत किया गया है जितने समय में प्रति सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करती है। प्राय हमें एक दिन से काफ़ी छोटे समय अंतराल को मापने की भी आवश्यकता पड़ती है। संभवतः समय मापने की सबसे सामान्य युक्ति घड़ियां ही हैं, जो घड़ी होती हैं। क्या आपको कभी यह जानने की उत्सुकता हुई है कि घड़ी की घड़ियां समय कैसे मापती हैं? घड़ियों की कार्यविधि काफ़ी जटिल होती है, परंतु सभी घड़ियों में आवर्ती गति का उपयोग किया जाता है। आवर्ती गति का एक चिर परिचित उदाहरण सरल लोलक है। सरल लोलक धातु के छोटे गोले अथवा पत्थर के टुकड़े को किसी दृढ़ स्टैंड से धागे द्वारा निलंबित करके बनाया जाता है। धातु के गोले को लोलक का गोलक कहते हैं, जिसको बांधा जाता है धागे में। अपनी माध्य स्थिति पर विराम अवस्था में दर्शाया गया है। जब लोलक के गोले को धीरे से एक ओर ले जाना, ले जाकर मुक्त करते हैं तो ये इधर उधर गति करना आरंभ कर देता है। यह लोलक की, सरल लोलक की यह गति आवर्ती अथवा दोलन गति का एक उदाहरण है। ये आपको पिक्चर में शो भी हो रहा होगा। दो तरह के दे रखे हैं आपको, एक सरल, एक सरल लोलक है, एक है दोलन करते सरल लोलक के गोलक की विभिन्न स्थितियां। मतलब कि जब हम इसको हिलाते हैं तो ये क्या करता है, दोनों साइड घूमता है। आगे देख लेते हैं।
सरल लोलक एक दोलन पूरा करने में जितना समय लगाता है उसे सरल लोलक का आवर्तकाल बोलते हैं। आवर्तकाल क्या है? जब कोई स्प्रिंग को एक तरफ से दूसरी तरफ डाला, फेंका जाता है तो एक तरफ से जाने के बाद जो दूसरा चक्कर पूरा करके आती है उसे आवर्तकाल कहा जाता है। आगे देखते हैं समय तथा चाल के मात्रक। इन दोनों के मात्रक क्या होते हैं वो देख लेते हैं। समय का मूल मात्रक सेकंड है, इसका प्रतीक एस है। समय के बड़े मात्रक मिनट तथा घंटा हैं। आप पहले ही जानते हैं कि मात्रक किस प्रकार एक दूसरे से संबंधित है। चाल का तथाकथित मूल मात्रक क्या है? क्योंकि चाल दूरी बटे समय है, अतः चाल का मूल मात्रक मीटर प्रति सेकंड है। वास्तव में इसे अन्य मात्रकों जैसे मीटर प्रति मिनट अथवा किलोमीटर प्रति घंटे में व्यक्त किया जा सकता है। हाँ जी, जैसे जैसे टाइम का मात्रक चेंज होगा वैसे वैसे ही चाल का भी। आपको यह याद रखना चाहिए कि सभी मात्रकों के प्रतीकों का एक वचन में लिखा जाता है, को एक वचन में लिखा जाता है। उदाहरण के लिए पचास किलोमीटर लिखते हैं ना तो पचास किलोमीटर, अथवा एट सेंटीमीटर लिखते हैं तो एट सी एम एस। आवश्यकता के अनुसार समय के विभिन्न मात्रकों का उपयोग किया जाता है। उदाहरण के लिए आपकी आयु को दिनों अथवा घंटों में व्यक्त करने की अपेक्षा वर्षों में व्यक्त करना सुविधाजनक होता है। इसी प्रकार घर से विद्यालय तक की दूरी को तय करने में लगे समय को वर्षों में व्यक्त करना बुद्धिमानी नहीं है। एक सेकंड का काल अंतराल कितना छोटा अथवा बड़ा होता है? जोर से दो हज़ार एक पुकारने में लगा समय लगभग एक सेकंड होता है। दो हज़ार एक से दो हज़ार दस तक जोर जोर से गिनकर आप इसका सत्यापन कर सकते हैं। किसी सामान्य स्वास्थ्य युवा की विराम की स्थिति में नाड़ी एक मिनट में बहत्तर बार अर्थात दस सेकंड में लगभग बारह बार स्पंदन करती है। आगे देखते हैं, करती है। बच्चों में यह दर कुछ अधिक हो सकती है। चाल मापना, चाल को कैसे मापते हैं ये देखते हैं हम। समय तथा दूरियां कैसे मापते हैं ये सीखने के पश्चात आप किसी वस्तु की चाल परिकलित कर सकते हैं। देखते हैं आगे, गेंद की चाल ज्ञात करें। चाक के चूर्ण अथवा चूने से फर्श पर एक सरल रेखा खींचिए तथा अपने मित्र से कहिए कि वह इस रेखा से एक से दो मीटर दूर खड़ा हो। अब मित्र से कहिए कि वह फर्श के अनुदिश इस सरल रेखा के लंबवत किसी गेंद को धीरे से लुढ़काए। जिस क्षण गेंद सरल रेखा को पार करती है तथा जिस क्षण वह विराम में आती है, दोनों बार समय नोट कीजिए। गेंद विराम में आने में कितना समय लेती है? जिस बिंदु पर गेंद को रखा गया था, जिस बिंदु पर वह विराम में आती है, इस दोनों इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी मापिए। इसे मापने के लिए आप किसी पैमाने अथवा मापक फीते का उपयोग कर सकते हैं और इसको दोबारा दोहराएंगे। देखिए इस तरह से।
प्रत्येक समूह के पाठ्यांकों से गेंद की चाल परिकलित कीजिए। आपको इससे क्या होगा, जो चाल है वो पता चल जाएगी। सभी एनिमल्स की इसमें चाल दी हुई है, देखिए। देखते हैं जो बाज है, बाज की क्या चाल है। बाज की चाल है 320 किलोमीटर पर आवर। चीते की क्या है, 112। ब्लू फिश की है 40 से 46 किलोमीटर पर आवर। खरगोश की है छप्पन, गिलहरी की है उन्नीस, चूहे की है ग्यारह, मानव की है चालीस, कछुए की है ज़ीरो पॉइंट टू सेवन, घोंघा की है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव। चाल गई, चली गई दूरी बराबर चाल या फिर समय। आप यह भी ज्ञात कर सकते हैं कि दी गई चाल से चलने वाली कोई वस्तु किसी दूरी को कितने समय में तय करती है। तो समय बराबर दूरी बटे चाल, चाल बराबर दूरी बटे समय है, तो हम इसको चेंज कर सकते हैं। जो चीज़ माँगता है वो उसको हम एक साइड में मेंशन कर लेते हैं। किसी कार का डैशबोर्ड दर्शाया गया है, ध्यान दीजिए इनमें से किसी एक मीटर के कोने में, मीटर के कोने में किलोमीटर पर आवर्स है, इसे चाल मापी कहते हैं। देखिए आपको यहाँ शो हो रहा है, पिक्चर में ये शो हो रहा है किलोमीटर, तो इसे बोलते हैं चाल मापी, स्पीडोमीटर कहते हैं। इससे सीधे ही किलोमीटर पर आवर में चाल ज्ञात हो जाती है, जिसमें एक अन्य मीटर भी हो, होता है जो वाहन द्वारा तय की गई दूरी मापता है। इस मीटर को पथमापी या ओडोमीटर कहते हैं। देखिए इस तरह से ये है ओडोमीटर। इस चैप्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना ही इम्पोर्टेंट था। मैं ये चीज़ें करा चुकी हूँ। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and thank you for watching.